हेलो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे करेंगे अभी Ncertclass6 का एक्सरसाइज 1.3 चैप्टर Knowingournumbers question number 1। Question 1 क्या बोलता है, व्यापक नियम का प्रयोग करते हुए निम्न का आंकलन करना है। अपने पास कितने क्वेश्चन है 1 में, ए, बी, सी और डी। व्यापक नियमों का प्रयोग करते हुए। तो ये क्वेश्चन शुरू करने से पहले आपको बताता हूँ नॉर्मल इनको कैसे व्यापक सही रूप में हम लिख सकते हैं। जैसे आपको बताता हूँ कि 22 है तो उसको मैं क्या 20 लिख सकता हूँ या 30 लिख सकता हूँ, जो नज़दीक है हम उसी को लिखेंगे। इसमें कितने का गैप है, 2 का, इधर कितने का है, 8 का, तो हम इसको 22 को 20 लिख सकते हैं, 30 नहीं लिख सकते हैं। इसी प्रकार में 720 है, उसको क्या मैं 700 लिख सकता हूँ या 800। ये ज़्यादा गैप 80 का है, ये 20 का है, तो मैं इसको 720 को 700 लिख सकता हूँ। इसी प्रकार से हम सही रूप में लिखेंगे, उसी के बाद हम इसका आंकलन करेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा ए, 730 प्लस 998, इसको क्या करेंगे देखते हैं। 730 है, देखो समझो आप पहले, सबसे पहले 730 को आप 700 लिख सकते हैं या 800। तो इसमें बीच में कितना का स्पेस है, 30 का, इधर है 70 का, तो ये सन्निकट नियर रूप है, यह बहुत दूर का है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, 700 प्लस 998, नौ सौ अंठानवे को हम क्या 900 लिख सकते हैं या 1000। तो हम इसको 1000 लिख सकते हैं, क्यों इधर दो ही कम पड़ रहे हैं, इधर बहुत ज़्यादा कम है, इधर 98 ज़्यादा है, इधर 2 कम पड़ रहा है, तो इसको हम 1000 लिख सकते हैं। इसको मैं 1000 लिख देता हूँ। अभी क्वेश्चन में क्या बीच में प्लस है, तो 700 को और 1000 को हमें प्लस करना, तो अपना लिख सकते हैं इसको 1700। ये अपना सही उत्तर है। हम क्वेश्चन अभी करेंगे बी। अब क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन बी क्या बोलता है, क्वेश्चन बी बोलता है सात सौ छिन्नू माइनस तीन सौ चौदह।
सात सौ छिन्नू माइनस तीन सौ चौदह, इसको भी हमें सही रूप लिखना है पहले। सात सौ छिन्नू कितने, ये आठ सौ के बहुत पास में है, चार ही कम है तो हम इसको आठ सौ लिख सकते हैं। माइनस तीन सौ चौदह है तो हम तीन सौ चौदह को तीन सौ लिखेंगे या चार सौ। ये तीन सौ चौदह, चौदह बहुत तीन सौ के पास में है, यहाँ बहुत दूर है, तो हम इसको तीन सौ लिखेंगे। अब आठ सौ लिख दिया इसको, इसको लिख दिया तीन सौ। अब क्या है, माइनस करना है, घटाना है, तो आठ सौ में से तीन सौ गया, फिर कितने बचे पीछे, पाँच सौ। ये अपना सही उत्तर आ गया। क्वेश्चन नंबर अभी हमें करना है सी। सी क्वेश्चन बोलता है बारह हजार नौ सौ चार, क्या बोलता है, बारह हजार नौ सौ चार प्लस और क्या है, दो हजार आठ सौ इक्यासी, दो हजार आठ सौ इक्यासी। इसका भी हमें सही व्यापक रूप लिखना है। बारह हजार नौ सौ चार, तो ये तेरह हजार से छिन्नू थोड़ा सा कम है, तो इसको हम तेरह हजार लिख सकते हैं। प्लस यह है दो हजार आठ सौ इक्यासी, तो दो हजार आठ सौ इक्यासी मतलब ती, तीन हजार से थोड़ा सा पास, थोड़ा सा कम है ये, मतलब तीन हजार के बहुत ही पास में है, तो इसको हम तीन हजार लिख सकते हैं। या बीच में क्या हमें प्लस जोड़ना है, तेरह हजार में तीन हजार को जोड़ना है, जोड़ने में कितना होता है, सोलह हजार। तो ये अपना सही उत्तर है। अभी आता है question number D, delta. Delta question क्या बोलता है, अट्ठाईस हजार दो सौ बारह अणु, अट्ठाईस हजार दो सौ बारह अणु में से घटाना है, कितना घटाना है, इक्कीस हजार चार सौ छिन्नू, इक्कीस हजार चार सौ छिन्नू। हमें इसको सही रूप लिखना है। ये अट्ठाईस हजार दो सौ बारह, अट्ठाईस हजार दो सौ बारह, दो सौ बारह, ये मतलब पाँच सौ से कम है, ये तो कितना है, अट्ठाईस हजार के पास में है, तो हम इसको अट्ठाईस हजार लिख सकते हैं। माइनस यह है इक्कीस हजार चार सौ छिन्नू, तो ये पाँच सौ से कम है, तो इसको हम इक्कीस हजार लिख सकते हैं।
तो अभी हमें क्या करना है, घटाना है, माइनस करना है। तो अट्ठाईस में से इक्कीस हजार गए, पीछे कितने बच्चे, सात हजार। तो ये हमारा सही उत्तर है। अब हमने चारों क्वेश्चन कर लिया, डी कर लिया, सी कर लिया, बी कर लिया और ए कर लिया। और इसी प्रकार से आपको और उदाहरण में समझा सकता हूँ कि किसको कैसे कौन से रूप में हम लिख सकते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ पच्चीस हजार दो सौ, तो इसको सही व्यापक रूप कौन सा होगा, या तो पच्चीस हजार होगा या छब्बीस हजार। पच्चीस हजार अलग करो तो दो सौ है, ये पाँच सौ से कम है। अगर इससे ज़्यादा हो जाता, अगर छः सौ हो जाते तो हम इसको छब्बीस हजार लिखते हैं, लेकिन ये दो सौ है तो इसको हम पच्चीस हजार करेंगे। उसी प्रकार ये अगर साढ़े चार सौ भी होता फिर भी हम पच्चीस हजार लिखेंगे, अगर पाँच सौ हो जाता तो हम इसको छब्बीस हजार करेंगे। इस प्रकार से हमें क्वेश्चन में सबसे पहले केवल व्यापक नियम का प्रयोग करते हैं। हमने सही नियम का पहले प्रयोग किया है, उसके बाद हमें आकलन करना, आकलन मतलब जो दिया हुआ है जोड़ना है या घटाना, हम उसके बाद आकलन करें। पहले हमने उसको सभी को सही रूप लिखा है, सात सौ है तो उसको सात सौ, इसको हजार से पहले सही रूप में लिखना है, उसके बाद में हमने आकलन किया है।